जुलाई की अंत तक यूपी की आलू की अनलोडिंग रिपोर्ट को मानने से साफ साफ इनकार कर रहे हैं बंगाल की आलू व्यापारियां। उनका कहना है कि यूपी में बंगाल की जैसे आलू व्यापारी समिति नहीं है, इसलिए ये रिपोर्ट पूरी तरह से रॉन्ग है। नमस्कार दोस्तों, India Potato Hindi की एक नया समाचार पे आप सभी को दिल से स्वागत है। आज हम पश्चिम बंगाल पे आलू का ग्राउंड रिपोर्ट करने आ चुके हैं पश्चिम मिदनापुर जिले की चंद्रकोना रोड की एसबी कोल्ड स्टोरेज में। दोस्तों अभी यहाँ पे हम बात करेंगे चंद्रकोना रोड की जाने माने आलू व्यापारी बापी खामरे जी से और उनसे जान लेंगे पश्चिम बंगाल पे अभी तक कितनी परसेंट आलू निकासी हो चुकी है, आज चंद्रकोना रोड पे आलू का क्या रेट है तथा पश्चिम बंगाल की चंद्रकोना रोड की आलू के बारे में सभी जानकारियां। दर्शक महोदय, इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि वीडियो के अंत पे बापी खमरे जी आप लोगों को बताएंगे उनका फोन नंबर ताकि उनसे आप पर्सनली कांटेक्ट कर पाएंगे आलू व्यापारी के बारे में। दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए और आलू संपर्कित सभी खबर हर दिन हिंदी भाषा में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास रही बेल आइकन को क्लिक करके ऑल कर दीजिए। नमस्कार बापी खमरे जी।
हाँ नमस्कार जी।
सर, आज आपकी चंद्रकोना रोड मुकाम पे 50 किलो होलसेल अच्छी क्वालिटी रेडी ज्योति आलू का क्या भाव है?
इधर आज ही सीके रोड का जो आलू का भाव है छः सौ पच्चीस रुपया पैकेट, पचास के जी। जो गौड़ आलू है जो उड़ीसा चलता है, उड़ीसा झारखंड जो चलता है, गौड़ आलू बोलता है उसको, हाँ उसका छः सौ पच्चीस रुपया पैकेट, पचास के जी का भाव।
कल से आज क्या भाव थोड़ा हाई हुआ या डाउन हुआ?
हाँ एक ही है, सेम है, सेम सेम चल रहा है।
और ओके, और फ्री बॉन्ड की क्या कीमत है सर?
इधर आज ही फ्री बॉन्ड का भाव है चार सौ सत्तर रुपया से चार सौ पचहत्तर रुपया पैकेट।
ज्योति आलू का भाव का और बॉन्ड का आपने बता दिया, यानी रेडी आलू का और बॉन्ड का आप बता दिया। बाकी किस किस प्रजाति के आलू का आज क्या रेट है यहाँ पे?
इधर सीके रोड में सबसे ज़्यादा ज्योति आलू चलता है, ज्योति आलू ही लोडिंग हुआ था। वो पोगराज खूब थोड़ा, जो हाइब्रिड आलू बोलता है वो खूब थोड़ा एक परसेंट से नीचे उसका लोडिंग हुआ। पिछले साल हुआ था पाँच सात परसेंट, लेकिन यही साल एक परसेंट से कम लोडिंग हुआ
मेरे को जितना पता है आपके मुकाम पे छह कोल्ड स्टोर है, है तो?
है।
तो छह कोल्ड स्टोर से आज कितना पैकेट आलू रिलीज हो रहा है बाहर के लिए?
आज निकासी हुआ है अप्रोक्स नौ हज़ार पैकेट।
नौ हजार पैकेट।
नौ हज़ार पैकेट।
कैपेसिटी कितनी पैकेट की है यहाँ पे?
इधर जो कैपेसिटी, स्टोर का कैपेसिटी है सतास लाख, लोडिंग हुआ था इक्कीस लाख सेवेंटी एट थाउजेंड।
इकतीस जुलाई तक निकासी?
इकतीस जुलाई तक निकासी हुआ है हमारा सीके रोड के थर्टी नाइन परसेंट।
अच्छा, तो पश्चिम बंगाल की आलू का अनलोडिंग रिपोर्ट भी हम लेंगे आपसे। पश्चिम बंगाल पे इस साल कितना पैकेट आलू लोड हुआ था?
ठीक है। पश्चिम बंगाल में लोडिंग हुआ था यही साल दो करोड़ अठानब्बे लाख, सॉरी
पश्चिम मिदनापुर जिले पे बता दीजिए।
पश्चिम पश्चिम मिदनापुर में लोडिंग हुआ था दो करोड़ अठानब्बे लाख बीस हज़ार आठ सौ दस पैकेट।
अच्छा।
और निकासी हुआ था एक करोड़ और nine lakhs sixty six thousand three eight three packet, thirty seven percent इकतीस जुलाई तक।
अच्छा, इकतीस जुलाई तक। और सारी की सारी बंगाल की बता सकते हैं आप रिपोर्ट, अनलोडिंग रिपोर्ट पैकेट का या फिर परसेंटेज का?
हाँ हाँ हाँ। और परसेंट के परसेंटेज का ऑल बंगाल निकासी हुआ है चार लाख चार करोड़ फोर्टी सेवन थाउजेंड चार सौ बारह पैकेट, अर्थात अप्रॉक्स थर्टी थ्री परसेंट।
33%। ओके, और आपके इधर का भी हमने रिपोर्ट जान लिया। तो क्या पिछले साल या फिर 2021 इन दो वर्षों के मुकाबले इस साल टोटल पश्चिम बंगाल पे आलू का निकासी ज्यादा हुआ है इकतीस से जुलाई तक?
वो बहुत ज़्यादा हुआ था, एक करोड़ के ऊपर ज़्यादा हुआ था पिछले साल से।
अच्छा, पिछले टोटल बता दीजिए ना कि पिछले साल।
दो हज़ार दो हज़ार पिछले साल बैलेंस था, इकतीस जुलाई का बाद 2022 साल में बैलेंस था नौ करोड़ पंचानवे लाख सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। और 2023 साल में वो जो पहला अगस्त में बैलेंस था नौ करोड़ चौदह लाख छप्पन्न थाउजेंड था, अर्थात पिछले साल से अभी कम है चालीस लाख पैकेट।
अच्छा, तो आने वाले अगले तीन चार महीने पे बंगाल पे आलू की भाव इससे भी ज्यादा बढ़ सकती है, आपको क्या लगता है?
देखिए, आलू निकासी ज़्यादा हो रहा है पिछले दो साल से, 2022 से ज़्यादा हुआ है, 2021 से ज़्यादा हुआ है, निकासी ज़्यादा हुआ है, ठीक है। तो अभी 2023 में जो बैलेंस था वो 2021 से कम हुआ था, 2022 से कम था बैलेंस। एरपर क्या होगा वो वेदर के ऊपर निर्भर होगा, जो चाष लेट हो जाएगा तो अच्छा मौका देगा। यही साल दुर्गा पूजा अप्रॉक्स एक महीना लेट है, ठीक है। हर साल दुर्गा पूजा टाइम को बारिश होने के चांस था, जो इक्कीस साल में हुआ था, सब हिसाब उलट पलट कर दिया। तो यही साल भी दुर्गा पूजा एक महीना लेट है, ठीक है। इस आ, निकासी भी ज़्यादा है, इसलिए अभी तक तो निकासी अच्छा ही है, किसान अभी आया नहीं, एक बार बाद बाकी ऊपर वाला का हाथ है, तो ज़्यादा टूटेगा नहीं, हमारा जो लगता है ज़्यादा टूटेगा नहीं।
अच्छा अच्छा, एक अगस्त 2023 से मेरे को जितना पता है दक्षिण बंगाल की कुछ कुछ जिलों पे बारिश हुई थी, तो आपकी चंद्रकोना रोड पे किसानों को कुछ नुकसान हुआ है?
नुकसान कुछ हुआ नहीं, बारिश और चाहिए, इधर ज़्यादा बारिश नहीं हुआ है, बारिश बारिश और चाहिए इधर।
नियर अबाउट 33% पश्चिम बंगाल की निकासी आपने बता दिया
यही साल 2023 में 33 परसेंट निकासी हुआ है, पिछले साल हुआ था 24 परसेंट।
हुआ है। अच्छा, यूपी की निकासी के बारे में एक रिपोर्ट हम देखे थे एक अगस्त, बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में, आपको क्या लगता है कितनी सच्चाई है उस ग्रुप?
देखिए, हमारा हमारा जो लगता है, जो हम जानता है, अभी बहुत यूट्यूब है, बहुत यूट्यूबर बहुत बनाता है, बहुत रिपोर्ट बनाता है। हमारा जो नॉलेज में है, यूपी में कोई यूनियन नहीं है, ओरिजिनल यूपी का हिसाब वो यूनियन वाला से यूनियन है तो सही रिपोर्ट मिलेगा, लेकिन वो पाँच दस जो यूट्यूब है, यूट्यूबर है, वो जो रिपोर्ट दिया था वो ठीक है, वो हम माना नहीं।
अच्छा, मतलब
क्यों ना यूपी का यूपी का भाव बंगाल से बहुत कम है, तब भी यूपी का आलू निकासी नहीं है, वो हम माना नहीं।
अच्छा, तो बंगाल की कुछ कुछ बड़े बड़े आलू व्यापारियों का कहना है कि यूपी में अभी भी हालांकि दिनों बहुत सारे आलू है, तो बंगाल पे आलू की निकासी अच्छी हो रही है। वो लोग डर रहे हैं कि अगले कुछ अगले एक या दो महीने पे यूपी की आलू इधर आएगी और बंगाल की आलू की मार्केट और भी खराब हो जाएगी। आपको क्या लगता है, सच में ऐसा कुछ होने वाला है?
देखिए, आप ही आसाम में फ़ोन करिए, बोलता है यूपी का आलू आता है। अभी झारखंड में फ़ोन करिए, बोलता है यूपी का आलू आता है। अभी बिहार को फ़ोन करिए, बोलता है यूपी का आलू आता है। छत्तीसगढ़ में फ़ोन करिए, बोलता है यूपी का आलू आता है। तो हर स्टेट में यूपी का आलू आता है, तो लेकिन उससे बाद यूपी का आलू निकासी नहीं है, रिलीज नहीं है, वह मानेगा नहीं। दाम उसका कम है, फिर उसको सभी स्टेट उसको आलू जाता है। यूपी गवर्नमेंट उसका भर्तुकी देता है, गाड़ी भाड़ा किराए में देता है, वो वागन में देता है, जो ट्रेन में देता है, तो उसके बाद उसको निकासी नहीं है, वह मानता नहीं।
अच्छा, आपकी इस चंद्रकोना रोड से आप लोग कहाँ का आलू बेचते हैं? मेनली उड़ीसा को, झारखंड को।
सीके रोड जो चंद्रकोना रोड, हमारा इधर से आलू जाता है ज़्यादा उड़ीसा में, 90 परसेंट इसको जो निकासी है जाता है इधर से उड़ीसा। उसके बाद थोड़ा थोड़ा झारखंड जाता है, बिहार जाता है और थोड़ा कलकत्ता जाता है।
तो वहां पे यूपी का आलू आ रहा है उड़ीसा में?
उड़ीसा में दो तीन चार दिन सुनता है, एक दो गाड़ी भेजता है भुवनेश्वर में, लेकिन उसका कंडीशन इतना ख़राब है, उसको गाड़ी भाड़ा किराया मिलेगा नहीं। क्यों ना उसको आलू जो गाड़ी में है उससे पानी निकालता है, वो आलू कोई धरता नहीं, वो सेल भी नहीं है, वो गोडाउन में रखा है।
यूपी में बैठे बैठे जो बड़े बड़े आलू व्यापारी या ट्रेडर ये सोच रहे हैं कि अगले एक या दो महीने पे बंगाल पे आलू बेच के बंगाल की आलू की मार्केट को खराब कर देंगे और वो लोग और भी मुनाफा कर पाएंगे, उन सोचने वाले व्यापारियों को आप क्या बोलेंगे?
देखिए, 2019 में वही भी बोला था, लेकिन बाद में उससे मार्केट और तेज़ी हो गया। वो जो डर देखा था, डर में आलू निकासी ज़्यादा हो गया। यही साल भी वही डर में आलू निकासी अच्छा हो रहा है बंगाल का। बंगाल का सभी व्यापारी बोलता है यूपी का आलू आ जाएगा, यूपी का आलू आ जाएगा, यही डर में निकासी अच्छा है। इसलिए तो पिछले साल 24 परसेंट था, यही साल हुआ था 33 परसेंट। तो ठीक ही है, जो बोलेगा ठीक है, निकासी ज़्यादा होगा तो बाद में प्रॉफिट मिलना चाहिए, बाद बाकी ऊपर वाला का हाथ है।
गुजरात या पंजाब की निकासी के बारे में आपके पास कुछ खबर है?
देखिए, पंजाब पंजाब का नहीं कितना परसेंट खाली हुआ था जानता नहीं, एक एक आदमी एक एक आदमी बोला था एक एक रकम उधर पंजाब का, ठीक है।
परसेंटेज? जी जी।
गुजरात में बाढ़ हो गया ज़्यादा, ठीक है, बाढ़ में सब्जी उधर का नुकसान हुआ था, इसलिए गुजरात का भाव तेज़ी हुआ था, लेकिन उसका कितना निकासी हुआ हम जानता नहीं। आज जो पंजाब में जो खाने वाला आलू है वो कम था, उसका पंजाब सीड ज़्यादा था, उसको वो ऊना होशियारपुर में जब शुरू होगा उससे निकासी उसको ज़्यादा होगा उसी टाइम।
आज आज तो अगस्त की चार तारीख है, अगले एक या डेढ़ महीने के अंदर आपकी इधर भी बीज और आलू बीज का कारोबार शुरू हो जाएगी। तो अभी क्या बीज बुकिंग चल रही है व्यापारी लोग?
इधर सीके रोड वाला, सीके रोड सबसे बड़ा मंडी है, बंगाल का सबसे बड़ा मंडी है सीड मार्केट।
जी
सीके रोड में जो सीड आता है वो सब पंजाब से ही डायरेक्ट आता है इधर।
जी।
तो शुरू हो जाएगा दो अक्टूबर बीस का बाद, बीस का बाद इधर सीड शुरू हो जाएगा। मार्च महीना से बुकिंग, बुकिंग, बुक, हाँ बुकिंग कर रहा है मार्च महीना से ले।
अभी व्यापारी लोग व्यापारी लोग बुकिंग कर रहे हैं। अच्छा, वो क्या मतलब कुछ अमाउंट उनको एडवांस दे के बीज को बुक करना पड़ता है?
नहीं, अभी जो हो गया दो तीन साल वो पंजाब व्यापारी को फुल पेमेंट देना चाहिए। अभी पंजाब का ज्योति आलू का गोली बोलता है उसको, जो रेपुटेड वाला है, अच्छा वाला है, जो हमारा सीके रोड में चलता है, उसका भाव बोलता है हज़ार से पंद्रह सौ रुपया तक ज्योति आलू पचास के जी। पोगराज बोलता है साढ़े सात सौ से नौ सौ तक बीज का, बीज का जो सीड, जो सीड पचास किलो को, हाँ सीड का।
मतलब बीज का पचास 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 किलो पचास किलो सीड का। अच्छा, तो और हमारी जो ये जो चैनल दर्शक जो देखते हैं मेनली किसान लोग, चाषी लोग देखते हैं, नॉन बंगाली दर्शक, उनको लिए आप कुछ क्या बोलेंगे? व्यापारियों को तो आपने बता दिया, चाषियों को क्या बोलेंगे आप?
देखिए हम बोलता है आलू जो है जिसका आपको स्टॉक में आलू है वो धीरे धीरे बेचो, वो सभी एक साथ में बेचेगा वो माइंड में छोड़ दीजिए, ठीक है। हर हफ्ता में थोड़ा थोड़ा करके आलू बेचना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके बेचना चाहिए, सभी मार्केट मिलेगा आपको।
अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद बापी खमरोई जी, हमारे India Potato Hindi की ओर से आपकी चंद्रकोना रोड तथा पश्चिम बंगाल की आलू की सही जानकारी हमें देने के लिए।
आपको भी बहुत धन्यवाद दिया था। हाँ, इधर कुछ प्रॉब्लम में पड़ेगा तो आएगा।
अच्छा, साथ में हाँ एक बात मैं भूल ही गया, अगर हमारी कुछ नॉन बंगाली दर्शक, व्यापारी लोग या फिर किसान लोग आपसे व्यापार के लिए कांटेक्ट करना चाहे तो आपका दुकान का नाम, आपका एड्रेस और आपकी फोन नंबर अगर बता देंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी।
हमारा नाम है बापी खमरोई, हमारा मुकाम है चंद्रकोना रोड, पश्चिम मिदनापुर। हमारा दुकान का नाम है माँ दुर्गा आलू भंडार। एस बी स्टोर है सीके रोड का, चंद्रकोना रोड में, उसको बगल में मेरा दुकान है। हमारा फ़ोन नंबर है nine seven three three seven one six two seven four और दूसरा नंबर है nine four seven four three six zero four two five.
Okay.
तो नॉन बंगाली दर्शक लोग, जो लोग आप सोच रहे हैं कि पश्चिम बंगाल की चंद्रकोना रोड एरिया से आलू खरीदेंगे या फिर बेचेंगे, तो आप लोग बापी खामरे जी से बात कर सकते हैं। ये ये सर हमारे बहुत ही अच्छे व्यापारी है, आप इनसे कारोबार कर सकते हैं, आपको फ़ायदा ही होगा। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर जी हमारे India Potato Hindi की ओर से एक और बार।
ठीक है जी, धन्यवाद।